कितना अच्छा होता ना हमें कोई ऐसी रेमेडी मिल जाती जो कि हमारे बालों को झड़ने से बचाए, हमारे बालों की लंबाई बढ़ाए, बालों में थिकनेस लेकर आए, बालों को रिग्रो करे। तो आज की जो रेमेडी है दोस्तों, आज जो इस वीडियो में रेमेडी लेकर आई हूँ वो आपके सारे परेशानियों को दूर करेगी। बालों से जुड़ी हुई सारी परेशानियों को दूर करती है शिकाकाई। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है मेरा शिकाकाई, जिसका आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा महत्व है। एक पौधे की फलियां होती हैं दोस्तों, ये फलियां सूख जाती हैं तो इसे तोड़कर इस तरह से मार्केट में बेचा जाता है। शिकाकाई का पाउडर भी आता है, आप चाहें तो इस तरह से खड़ी शिकाकाई भी ले सकते हैं या पाउडर फॉर्म वाला भी शिकाकाई ले सकते हैं। शिकाकाई में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होने के कारण हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाती है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाती है, हमारे बालों को काला बनाती है शिकाकाई। इसीलिए बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट में, बहुत सारे शैम्पू में, बहुत सारे हेयर टॉनिक में शिकाकाई आपको इंग्रेडिएंट की लिस्ट में दिखाई दे जाएगी दोस्तों। इतनी पावरफुल है। ये है शिकाकाई का पाउडर, ये भी आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगा। आप चाहें तो ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। आज मैं शिकाकाई के पाउडर का इस्तेमाल नहीं करूंगी, खड़े शिकाकाई का और खड़े अरीठे का इस्तेमाल करने वाली हूँ, ताकि किसी तरह की कोई मिलावट का डर ना रहे। नहीं तो कई बार पाउडर आता, हमें लगता पता नहीं प्योर है कि नहीं। यह है अरीठा, एक माइल्ड क्लिंजर की तरह काम करता है सोप नट। हमारे बालों में छुपी हुई गंदगी को बाहर निकालता है, सिर की खुजली को दूर करता है, हमारे बालों में जो भी धूल मिट्टी पसीना जो भी है उसे बाहर निकालता है। शैम्पू से भी ज़्यादा अच्छा फ़ायदेमंद है अरीठा, शिकाकाई और आंवला, जिनका इस्तेमाल पुराने समय से ही बालों को काला घना लंबा करने के लिए किया आता जा रहा है। आंवले का पाउडर ले सकते हैं या मेरे जैसे आंवले को सुखाकर भी आप ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने आंवले को काट कर सुखाया है और साल भर के लिए मैं आंवले को इसी तरह से स्टोर करती हूँ। शुद्ध है तीनों चीज़ें, इसलिए मैंने तीनों चीज़ें खड़ी चीज़ें ली हैं। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है, हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को फास्ट करता है। जब ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है, अच्छा होता है दोस्तों, तो इससे हमारी हेयर ग्रोथ भी फास्ट होती है। अगली चीज़, ये जो बीज देख रहे हैं ना दोस्तों, ये है मेथी के बीज, कलौंजी के बीज, एक एक चम्मच आपको लेना है। यहाँ पर अरीठा और शिकाकाई को मैंने दो घंटे पहले पानी में भिगा कर रखा था ताकि मैं अच्छे से आपको दिखा सकूँ। देखिए जैसे ही मैं अरीठे को दबा रही हूँ ना, ये इतना सॉफ्ट हो गया है और आपको अरीठे का ऊपर का कवर लेना है। ये इसके जो बीज दिख रहे हैं ना, देखिए जो गुठली दिखी आपको कड़ी कड़ी से, ये जो बीज होता है ना दोस्तों, इस बीज को हटा देना है, नहीं तो आप जब इसे ग्राइंड करेंगे ना तो बीज मिक्सी को ख़राब कर सकता है, हमारे मिक्सी के जार को। इसलिए मैंने पहले से भिगाया था सारे बीजों को। देखिए कितना सुंदर काला सा बीज है दोस्तों, इसे आपको अलग करना है। शिकाकाई में भी छोटे बीज होते हैं, परंतु शिकाकाई के बीज सॉफ्ट होते हैं, अरीठे का बीज बहुत हार्ड होता है। तो इसी तरह से मैं अपने पांच अरीठे को भिगाया है।
और चार से पाँच शिकाकई की फलियों को भिगा दिया। ये जो टॉनिक देख रहे हैं ना कटोरी में, इतना पावरफुल है दोस्तों, आपको कमाल का रिजल्ट मिलने वाला है। इसी में अब हम डालेंगे बाकी चीज़ों को, मेथी के बीज और कलौंजी के बीज। चाहे कितने भी खराब बाल क्यों ना हो, मेथी को मेरे बताए तरीके से बालों पर लगा लें, बालों का झड़ना बंद होगा। दोस्तों ये ना सोचे बिल्कुल बंद हो जाएगा, हो सकता है आठ दस बाल गिरे, ना के बराबर आपके बाल गिरेंगे। इतनी ज़्यादा पावरफुल रेमेडी, इसे लगाने से आपके बालों में बहुत अच्छी चमक आएगी, डैंड्रफ और रूसी की समस्या दूर होगी, बाल, बालों का झड़ना, हेयर लॉस कंट्रोल में आएगा, बालों में थिकनेस आएगी। ये एक ऐसी रेमेडी है दोस्तों जिसे आपको नहाने से पहले लगाना है। आधे घंटे पहले आप इसे लगा सकते हैं, बालों की जड़ों से लेकर बालों की लंबाई पर। एक चम्मच मेथी, एक चम्मच कलौंजी, लोहे का बर्तन लिया है। जब भी कोई हेयर रेमेडी बनाएं, बालों के लिए तेल बनाएं, हेयर पैक बनाएं, लोहे के बर्तन का इस्तेमाल करने से और अच्छा रहता है। इस रेमेडी में हमारे आयरन के तत्व भी आ जाते हैं और आयरन हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, हमारे हेयर सेल को नरिश करता है। गैस चालू कर दिया है, इसे उबलने रख दिया है। दोस्तों एक कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि आप मेरे इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं। आप अपना नाम और जगह का नाम जरूर लिखिए ताकि अगले वीडियो में मैं आपको थैंक्स बोल सकूं। पिछले वीडियो में जो मैं थैंक्स बोल रही हूँ दोस्तों, आसाम से जयंती जी हैं और पाकिस्तान कराची से फातिमा जी को मैं थैंक यू बोल रही हूँ। तो देखिए ये चीज़ें अच्छी तरह से उबलने लगी हैं और बीच-बीच में मैं इसे चलाती जा रही हूँ। इसी से ही हेयर वॉश करना है दोस्तों, बाजार वाला शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करना। वीक में एक बार आप इससे हेयर वॉश करें, वीक में एक बार आप अपने कोई भी फेवरेट शैम्पू ले सकते हैं, क्योंकि शैम्पू के बिना सेटिस्फेक्शन होता ही नहीं हम लोगों को, जबकि ये चीज़ बहुत फ़ायदेमंद है जो मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों। बालों से जुड़ी हुई सारी परेशानियाँ दूर होंगी। अच्छी तरह से 10 मिनट तक इसे बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद इसे ठंडा करें, छानना है और फिर लगाना है। आप चाहें तो बची हुई जो चीज़ें हैं अरीठा शिकाकई छानने के बाद उन्हें ग्राइंड करके उसका पेस्ट बनाकर बालों पर लगा सकते हैं। फेंकना नहीं है किसी भी चीज़ को आपको। मेथी कलौंजी जो होते हैं, मेथी के इन बीजों में दोस्तों विटामिन सी होता है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाती है। और जब हमारा स्कैल्प हेल्दी होता है तो बालों का झड़ना रुकता है, बालों की लंबाई बढ़ती है। कमज़ोर बालों को रिपेयर करेगा शिकाकई, इतना फ़ायदेमंद। आंवला क्या करता है दोस्तों, आंवला जो होता है हमारे हेयर, हेयर फॉलिकल में मेलेनिन के प्रोडक्शन को बूस्ट करता है, जिससे हमारे बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते। चाहे तो रात भर ढांक कर रख सकते हैं लोहे के बर्तन में, टाइम है तो ज़रूर ढांक कर रखें, परंतु सुबह सुबह बनाना भूल गए, मान लीजिए रात को नहीं कर पाए हैं, तो आप इसे तुरंत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों तरीके अच्छे हैं, रात भर रखेंगे तो और भी अच्छा है।
और ये जो हेयर टॉनिक है दोस्तों, बाकी की चीज़ों को मैं ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ, क्योंकि सारे अरीठे के बीजों को मैंने अलग कर लिया, इसे पीस कर मैं इसका हेयर पैक बालों पर लगाने वाली हूँ। सफ़ेद बाल की समस्या दूर होगी, बालों में कालापन, घनापन आएगा। नए बालों को उगाने में मदद करती है शिकाकई आंवला। अरीठा जो होता है हमारे बालों की डीपली क्लीनिंग करता है, हमारे बालों को हेल्दी बनाता है, हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाता है। बालों में नेचुरल शाइन लेकर आता है अरीठा, सोप नट कहते हैं दोस्तों। बहुत से हमारे यहाँ सोने के जेवर को साफ़ करने के लिए ना हम लोग अरीठे के पानी से ही साफ़ करते हैं, क्योंकि अरीठे के पानी से साफ़ करने से गंदगी भी निकलती है और गोल्ड ज्वेलरी में बहुत अच्छी शाइन आती है, वैसे ही हमारे बालों में शाइन आती है। तो इस टॉनिक को बालों की जड़ों पर लगाना है। आप अपने हाथों से लगाएं। मेरी बेटी इस तरह से एक कॉटन ले ली है, कॉटन को उसमें डिप करती जा रही है, अपने स्कैल्प पर स्क्वीज़ करती जा रही है। पूरे बालों की जड़ों पर लगाकर रखना है। कम से कम 20 मिनट, आधा घंटा कम से कम ज़रूर रखें, नहीं तो 20 मिनट तो ज़रूर रखें। उसके बाद पानी से हेयर वॉश करें, कमाल का रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। हल्का हल्का सा लगाते जाएं, या इस तरह से कोई ड्रॉपर हो, किसी बॉटल का इस तरह का कोई ढक्कन हो, आप उसकी सहायता से भी इसे लगा सकते हैं। जितनी अच्छी बालों की केयर करेंगे, बाल लंबे समय तक हेल्दी रहने वाले हैं। हम बालों की केयर नहीं करते, बहुत ज़्यादा केमिकल की चीज़ों का इस्तेमाल करने के कारण ही हेयर फॉल बढ़ने लगा है, उम्र से पहले बाल सफ़ेद होने लगे हैं। ये सारी परेशानियां दूर होंगी। वीक में एक बार आपको इस टॉनिक को बालों पर लगाना है। आधे घंटे के बाद हेयर वॉश करें। इसके बाद जो भी टॉनिक बचा है इसे पूरे बालों की लंबाई पर लगाकर रखना है। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दें। Tips Theatre चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।